Assalamu alaikum dear students, how are you? Hope so you will be fine. And today I am going to teach you binomial nomenclature. That is another important topic from chapter number third, biodiversity. Dear students, इस टॉपिक में जो चीज़ें बेसिकली डिस्कस करनी है उसका मैं आपको ओवरव्यू दे दूं। पहली चीज़ हम ये देखेंगे कि binomial nomenclature है क्या। दूसरी चीज़ हम ये देखेंगे कि जो binomial nomenclature है वो किस बायोलॉजिस्ट ने दिया है। तीसरी कि जो binomial nomenclature है वो इतना इंपॉर्टेंट क्यों है और ये इतना पॉपुलर क्यों है, इसकी सिग्निफिकेंस क्या है, इसके रूल्स क्या हैं और इसके लिखने के रूल्स क्या होते हैं, और चंद एक species के हम साइंटिफिक नेम्स भी सीखने वाले हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं। जितने भी एमसीक्यूज होंगे, शॉर्ट क्वेश्चंस होंगे, वो मैं आपको साथ के साथ बताता चला जाऊंगा। Dear students, what is binomial nomenclature? जो binomial nomenclature है ये असल में एक स्वीडिश बायोलॉजिस्ट जिसका नाम है कार्लस लीनियस, उसने ये दिया है। ठीक है, ये आपके पास जो मेथड है binomial nomenclature, ये किसने दिया है? It is given by the Swedish biologist Carolus Linnaeus. उसने इस मेथड को डिस्कवर किया है। डियर स्टूडेंट्स, जो कार्लस लीनियस था इसने थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन भी की थी, लेकिन उस थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन जो थी वो मिनरल्स, सब्जियों और एनिमल्स के बारे में थी और इसको पॉपुलैरिटी नहीं मिली थी। थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन जो इसने दी उसकी वजह से इसे पॉपुलैरिटी नहीं मिली, लेकिन जब इसने binomial nomenclature पेश किया तो इसे बहुत पॉपुलैरिटी मिली। उसके रीज़न क्या थी डियर स्टूडेंट्स? पहले डेफिनेशन देख लें, फिर हम रीज़न देखेंगे। ये मेथड एक ऐसा method, the method of giving scientific naming to the living organism. जो living organisms हैं उनको साइंटिफिक नेमिंग देने का जो मेथड होगा, जो प्रोसेस होगा, उसको क्या नाम देंगे? binomial nomenclature का नाम देते हैं। डियर स्टूडेंट, इसकी ज़रूरत क्यों है? अब देखें ज़रा, अगर मैं कंट्री की बात करता हूं तो जो पूरी दुनिया है उसमें तकरीबन 256 या 257 के करीब कंट्रीज़ मौजूद हैं, ममालिक मौजूद हैं। अब हर जो कंट्री है उसकी जो लैंग्वेज है वो डिफरेंट है। जैसे कि पाकिस्तान की जो लैंग्वेज है वो उर्दू है, इंडिया में हिंदी बोली जाती है, इसी तरह से चाइना में मैंडेरियन लैंग्वेज है। इसी तरह से डियर स्टूडेंट्स, हर जो कंट्री है, हर कंट्री के अंदर लैंग्वेज क्या होगी, डिफरेंट होगी। अब सपोज that, फ़र्ज़ करें एक बायोलॉजिस्ट है जो यहाँ से पाकिस्तान से बाहर किसी दूसरे कंट्री में जा रहा है, चाइना में जा रहा है, ये चाइना से एक बायोलॉजिस्ट पाकिस्तान में आ रहा है रिसर्च करने के लिए। अब उसे ऑनियन चाहिए, अब वो वहाँ के ज़ुबान में कोई लफ्ज़ बोलेगा जो वहाँ पे बुलाया जाता है ऑनियन को, ठीक है, बुलाया जाएगा, वो पाकिस्तान में अगर आके वो वही कहेगा, ठीक है, यानी कि पूका छी कि ऑनियन को अगर वो मांग रहा है, अगर वो इस ज़ुबान में कहेगा मैंडेरियन लैंग्वेज में, तो क्या हमें समझ आएगा? कभी भी समझ नहीं आ सकता। इसी तरह से अगर हम चाइना में जाते हैं, वहाँ पर जाकर अगर आप कहें कि हमें प्याज दे दें, ठीक है, प्याज दे दें, उन्हें समझ नहीं लगेगा कि क्या है। देखें हमारी जो लैंग्वेज है वो उर्दू है, उनकी मैंडेरियन है। तो क्यों ना साइंस इसने सोचा एक ऐसा हर चीज़ के लिए, हर living चीज़ के लिए एक ऐसा नाम हो जो पूरी दुनिया में एक हो।
यानी कि अगर बाहर बाहर से कोई बायोलॉजिस्ट पाकिस्तान में आ रहा है तो वो यहाँ पर आके वो नेम ले तो हम समझ जाएं, और अगर हम यहाँ से बाहर जा जा रहे हैं रिसर्च के लिए और हमें वो चीज़ चाहिए, हम उसका साइंटिफिक नेम लें और वो समझ जाएं। यानी कि जो साइंटिफिक नेम होता है ये पूरी दुनिया में कॉमन होता है, और जो बाकी नाम होते हैं जैसे कि प्याज, इसी तरह से हमारे और जो गोभी वगैरह ऐसे, ये कॉमन नेम्स होते हैं, ठीक है। तो एक ऐसा मेथड जिससे हम चीज़ों को, living organisms को साइंटिफिक नेम देते हैं, उसे क्या नाम देंगे? Binomial nomenclature. जब भी साइंटिफिक नेम लिखा जाता है, डियर स्टूडेंट, ये चीज़ आपने याद रखनी है कि जब भी कोई साइंटिफिक नेम लिखा जाएगा तो साइंटिफिक नेम को लिखते वक्त हमेशा दो नाम होते हैं। साइंटिफिक नेम हमेशा दो नामों पर मुश्तमिल होगा, क्योंकि लफ्ज़ क्या है? बाइनोमियल। बाई का मतलब टू, नोमियल मीन नेम्स। तो जितने भी साइंटिफिक नेम होंगे वो हमेशा दो नाम्स पर मुश्तमिल होंगे। उन दो नामों में से जो पहला नाम होगा, जब जो फर्स्ट नेम होगा वो किसका होगा? जिन्स का होगा। जो फर्स्ट नेम है वो हमेशा जिन्स का होगा। यानी कि साइंटिफिक नेम लिखते वक्त दो नाम होते हैं, एक जिन्स का, जो पहला नाम आएगा वो जिन्स का होगा, और जो सेकंड नेम आएगा वो किसका होगा डियर स्टूडेंट? वो आपने ऑटोमेटिकली समझ आना है कि ये किसका नाम होगा, स्पीशी का नेम होगा। अब हम देख लेते हैं इसके कुछ rules. Dear students, binomial nomenclature के कुछ रूल्स हैं। उसमें रूल नंबर फर्स्ट ये है कि अगर आप कोई साइंटिफिक नेम लिख रहे हैं, जैसा कि जो ऑनियन है, ऑनियन का जो साइंटिफिक नाम होता है वो है एलियम सीपा। अगर हम उस ऑनियन का साइंटिफिक नाम लिख रहे हैं, यानी कि प्रिंटेड फॉर्म के अंदर कंप्यूटर के ऊपर अगर आप टाइप कर रहे हैं या प्रिंट करना चाह रहे हैं, तो आपने हमेशा उसको किस लैंग्वेज में लिखेंगे? आप उसको अटैलिक्स में लिखेंगे। अटैलिक्स का मतलब होता है टेढ़ी लिखाई में। इस तरह से डियर स्टूडेंट, आप हमेशा उसको टेढ़ी लिखाई में लिखेंगे, ऐसे, जो कंप्यूटर पे आपको इजीली मिल जाएगी। लेकिन अगर हम इसको हाथ से लिख रहे हैं तो आपने क्या करना है, हाथ से लिखने के बाद वो जो साइंटिफिक नेम होगा उसको आपने अंडरलाइन कर देना है। जैसे कि अगर मैं एक सेंटेंस लिखता हूँ, मैं कहता हूँ जी I want allium cepa, तो मैंने I want तो लिख दिया, एलियम सीपा साइंटिफिक नेम है प्याज का, तो जब मैं हाथ से लिखूंगा तो मैं क्या करूँगा, मैं उसके नीचे क्या लगा दूंगा डियर स्टूडेंट्स, एक लाइन लगा दूंगा, उसको अंडरलाइन कर दूंगा। Second rule, genus name start with the capital letter. मैंने आपसे कहा था कि जो binomial nomenclature है वो हमेशा दो नाम्स पर मुश्तमिल है, पहला नाम होगा जिन्स का और दूसरा नाम होगा स्पीशी का। तो ये चीज़ याद रखनी है कि जब आपने जिन्स का नाम लिखना है तो वो आपने हमेशा क्या लिखना है, कैपिटल लिखना है। यानी कि अगर आप एलियम सीपा लिख रहे हैं तो ए क्या होना चाहिए, आपका कैपिटल होना चाहिए। और जब पहला जो नाम होगा वो हमेशा किसका होगा, जिन्स का होगा, और जो दूसरा नाम होगा वो किसका होगा, स्पीशी का। तो प्याज का पूरा नाम क्या था, एलियम सीपा, तो एलियम सीपा में ए बड़ा आ जाएगा और जो सीपा का सी होगा वो क्या हो जाएगा, छोटा आएगा। तो डियर स्टूडेंट होप सो आपने एक मिस्टेक यहाँ पर काउंट की या नहीं की या ऑब्जर्व किया या नहीं, वो ये है कि जब मैंने यहाँ पर नाम लिखा था तो मैंने क्या लिखा था, सी बड़ा लिख दिया था, सिर्फ यही देखने के लिए कि आप प्रेजेंट हैं मेंटली तौर पे या नहीं है। तो डियर स्टूडेंट सेकंड चीज़ देख लें कि जो पहला है आपके पास जो एलियम है ये किसका नाम है, जींस का, और जो दूसरा नाम है सीपा वो किसका, स्पीशी का नेम है। रूल नंबर थर्ड, जब भी हम साइंटिफिक नेम लिख रहे हैं तो साइंटिफिक नेम को पहली बार आपने कंप्लीट लिखना है। जैसा कि अगर मैं एक बैक्टीरिया का बैक्टीरिया के ऊपर रिसर्च कर रहा हूँ, जैसे कि उस बैक्टीरिया का नाम है Escherichia coli, C H Escherichia coli. तो डियर स्टूडेंट्स अगर मैं एक पैसेज लिख रहा हूँ एस्चेरिचिया कोलाई के ऊपर और उस पैसेज में एस्चेरिचिया कोलाई बार बार इस्तेमाल हो, जैसा कि Escherichia coli cause disease in the plants and and an important enzymes is obtained from the Escherichia coli. देखिए पहली बार मैंने एस्चेरिचिया कोलाई लिखा, दूसरी बार फिर वो दूसरी लाइन लिख रहा हूँ तो एस्चेरिचिया कोलाई फिर आ रहा है। तो अगर आप एक पैसेज लिख रहे हैं, उस पैसेज में आप पहली बार जब साइंटिफिक नेम लिखेंगे तो पूरा लिखेंगे। क्या लिखा गया, scientific name general written in the full when it is first use. जब आप पैसेज में पहली बार लिखने वाले हैं साइंटिफिक नेम तो आपने पूरा लिखना है, लेकिन जब आप उसी पैसेज में बार बार वो नाम आ रहा है तो आपको उसको कंप्लीट लिखने की ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ जीन्स का पहला लेटर लें और जो स्पीशी होगी उसको लिख दें टोटल नेम को, तो वो आपके पास वही बन जाएगा, एस्चेरिचिया कोलाई ही कहलाएगा और वो उसका साइंटिफिक नेम कहलाएगा। तो ये चंद एक सिंपल से रूल्स हैं जिसको फॉलो किया जाता है ये binomial nomenclature को लिखते वक्त। डियर स्टूडेंट्स अब आपका एक नेक्स्ट टॉपिक है, उसका नेम है significance of the binomial nomenclature. जो binomial nomenclature है वो इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है? देखें इसकी तीन मेन रीजंस हैं जो इसको बहुत ज़्यादा ख़ास बनाती हैं। पहली जो रीज़न है वो है different names for the common species. अब स्पीशी कॉमन है, स्पीशी क्या है, एक है, एक ही स्पीशी के लिए जब हम डिफरेंट नेम इस्तेमाल करते हैं, जैसा कि डियर स्टूडेंट्स अगर आप पंजाब वाली साइड से बिलोंग करते हैं तो पंजाब में जो ऑनियन है उसके डिफरेंट नाम्स हैं, यानी कि लाहौर वाली साइड पर उसको प्याज बुलाते हैं, यहाँ पर आप पंजाब नीचे लोअर पंजाब की तरफ आ जाएं, बहावलपुर उससे नीचे आ जाएं, यजमान उससे चोलिस्तान वाली साइड पर चले जाएं जहाँ पर सराइकी रहते हैं, तो डियर स्टूडेंट्स वहाँ पर इसके डिफरेंट नेम्स हैं, यानी कि पाकिस्तान के ही मुख्तलिफ एरियाज़ के अंदर इसको ओनियन भी कहा जाता है, प्याज भी बुलाते हैं, गंडा भी कहते हैं, बसल भी कहते हैं, वसल भी कहते हैं। अब डियर स्टूडेंट्स चीज़ एक है, चीज़ ऑनियन ही है, एक ही चीज़ के डिफरेंट नेम्स हैं। तो यहाँ पर पहली हेडिंग क्या है, different name for the common species. एक चीज़ के लिए, एक स्पीशी के लिए जब हम डिफरेंट नेम इस्तेमाल करते हैं तो वो कंफ्यूजन का बाइस बनता है। जैसा कि अगर कोई अपर पंजाब से लोअर पंजाब में आ जाए और वो सराइकियों के बीच में आ जाए तो डियर स्टूडेंट सराइकी में इसको बसल वसल के नाम से बुलाएंगे तो हमें समझ नहीं लगेगा कि ये क्या कहा जा रहा है, यहाँ पर किस चीज़ को पुकारा जा रहा है। तो that is the basic reason. तो यही वो चीज़ है, अगर एक ही नाम होगा पूरे पाकिस्तान के अंदर, एक ही नाम होगा पूरी दुनिया में, तो हम उसको पहचान जाएंगे। अगर हम जैसे ही किसी भी पाकिस्तान में चले, किसी भी कोने में चले जाएं या दुनिया के किसी भी कोने में चले जाएं, वहाँ पर आपने जाके सिर्फ क्या कहना है कि एलियम सीपा, तो वो ऑटोमेटिकली समझ जाएंगे कि आप किस चीज़ को डिमांड कर रहे हैं, आप प्याज की डिमांड कर रहे हैं। ठीक है, आपको किसी भी दूसरे कंट्री की लैंग्वेज सीखने की ज़रूरत नहीं है, यानी कि पहले आप किसी दूसरे कंट्री में जाएँ, वहाँ पर आप लैंग्वेज सीखेंगे प्याज को उस ज़ुबान में क्या कहते हैं, फिर आप जाके उसको लें, ख़रीदारी करें, तो आप सिंपली जाके कहें एलियम सीपा, तो वो समझ जाएंगे कि क्या डिमांड है, प्याज की है। सेकंड चीज़ dear students, common name for the different species. ठीक है, अब यहाँ पर क्या है, common names for different species, एक ही नाम है और हम वो डिफरेंट स्पीशी के लिए इस्तेमाल करते हैं। पहले मैंने कहा different name for common species, काफ़ी सारे नाम होंगे और एक ही स्पीशी के लिए इस्तेमाल करेंगे। अब हमारे पास एक ही नाम है जो हम डिफरेंट स्पीशी के लिए इस्तेमाल करते हैं, जैसा कि ब्लैक बर्ड। डियर स्टूडेंट्स, जो ब्लैक बर्ड है ये हम लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं एक से ज़ायद स्पीशी के लिए। अब स्पीशीज दो हैं, जैसा कि अब एक है आम कौवा जिसको हम कहते हैं क्रो, एक होता है रावण जिसको हम कहते हैं पहाड़ी कौवा। अब दोनों डिफरेंट स्पीशी हैं। अब दोनों डिफरेंट स्पीशी के लिए हम नाम क्या इस्तेमाल कर रहे हैं, एक नाम इस्तेमाल कर रहे हैं, वो क्या है, ब्लैक बर्ड। अगर हम ब्लैक बर्ड कहते हैं, हमें नहीं पता ब्लैक बर्ड का मतलब क्या है। जैसे कि मैं अगर आपको कहता हूँ कि छत के ऊपर ब्लैक बर्ड है, रूफ पे ब्लैक बर्ड है, अब आपको नहीं पता कि ये जो रूफ है उसके ऊपर ब्लैक बर्ड कौन सा है जी, आम कौवा मौजूद है या फिर रावण मौजूद है, you have no idea. Is it clear? तो सेकंड चीज क्या है कि एक ही नाम है लेकिन डिफरेंट स्पीशीज के लिए, तो हमें अंदाजा नहीं होगा कि वहां पर क्या चीज है। सेकंड, जो साइंटिफिक नेम होते हैं, जो कॉमन नेम्स होते हैं, कॉमन नेम्स की कोई भी साइंटिफिक बेसिस नहीं होती। जैसा कि डियर स्टूडेंट्स, अगर मैं एक फिश को डिफाइन करता हूं तो हम फिश को डिफाइन इस तरह से करते हैं कि जो फिश होती है, फिश में चंद खसूसियात का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। उसमें पहली एक खसूसियत ये है कि जितनी भी फिशेज होंगी सारी की सारी क्या होती हैं, वर्टिब्रेट होती हैं, यानी में जिनके अंदर क्या होती है, ये रीढ़ की हड्डी मौजूद होती है। दूसरी चीज़, जो फिशेज होंगी उनमें फिन्स भी होंगे और उनके अंदर क्या होते हैं, गिल्स भी मौजूद होते हैं। अगर किसी जानदार के अंदर, एनिमल के अंदर ये तमाम करैक्टरिस्टिक्स मौजूद होंगे, हम उसको क्या कहेंगे, हम कहेंगे वो स्पीशी फिश है। लेकिन डियर स्टूडेंट्स, अगर मैं यहाँ पर आपको एक एग्जांपल देता हूँ स्टार फिश की, इस तरह से अब डियर स्टूडेंट्स, हम उसको क्या कह रहे हैं, हम उसको कह रहे हैं स्टार फिश। असल में जो स्टार फिश है वो एक फिश नहीं है। क्यों? क्योंकि डियर स्टूडेंट्स स्टार फिश एक कॉमन नेम है जिसकी कोई साइंटिफिक बेस नहीं है। अब कॉमन नेम कैसे है, देखें हमने इसको नाम दिया है, कैसे हमने इसको नाम दे दिया, हमने देखा कि इसकी जो शेप है वो स्टार की तरह से, हमने देखा ये जो स्टार फिश है पानी के अंदर है, यानी कि ये जो जानदार है ये पानी के अंदर है, और पानी के अंदर हमने क्या देखा कि मोस्टली तौर पे फिशेस, मछलियाँ मौजूद होती हैं, तो हमने उसी बेस पे इसको क्या नाम दे दिया, हमने इसको नाम दे दिया स्टार फिश का। तो ये बताने का मकसद ये है कि यहाँ पर जो स्टार फिश है वो एक फिश नहीं है, बिकॉज उसके अंदर ये करेक्टरिस्टिक्स फीचर्स मौजूद नहीं होते। अब फिश वो कहलाएगी जिसके अंदर ये करेक्टरिस्टिक्स फीचर्स मौजूद होंगे। अब तीसरी चीज़ डियर स्टूडेंट्स, जब भी साइंटिफिक नेम दिया जाता है किसी भी स्पीशी को, देन वो साइंटिफिक नेम चंद एक बेसिस पे दिया जाएगा। पहली जो बेस है डियर स्टूडेंट्स, वो जिस एरिया में डिस्कवर हुआ है, आपने जिस एरिया में उसको तलाश किया है, हो सकता है उस एरिया के बेस पर उसको, उसी स्पीशी को उसी एरिया के बेस पर कुछ मिलता जुलता नाम दे दिया जाए, रिलेटेड नाम दे दिया जाए। सेकंड चीज डियर स्टूडेंट, वो साइंटिस्ट जिसने इसको, इस स्पीशी को डिस्कवर किया है, सम टाइम उस साइंटिफिक के ऑनर के लिए उसी साइंटिफिक के नेम से मिलता जुलता रिलेटेड जो नेम होगा वो उस स्पीशी को दे दिया जाएगा जिस साइंटिस्ट ने उस स्पीशी को डिस्कवर किया होगा। तो ये इस तरह से डियर स्टूडेंट्स जो साइंटिफिक नेम्स हैं वो दिए जाते हैं और उसके पीछे एक ख़ास बेसिस भी होती हैं। जैसा कि फ़िश, हम फ़िश तभी कह देंगे किसी चीज़ को जब उसके अंदर वर्टिब्रेट भी होगा, फिन्स भी होंगे और गिल्स भी होंगे। अब सेकंड और last one, that is the examples. Dear students, जब हम एग्जाम्पल्स की बात करते हैं यहाँ पर तो देखिए जो ऑनियन है, ऑनियन का जो साइंटिफिक नेम होता है, ये देखें ऑनियन एक कॉमन नेम है, इसका जो साइंटिफिक नेम है वो है एलियम सीपा। इसी तरह से डियर स्टूडेंट जो स्टार फिश है ये एक कॉमन नाम है, इसका जो साइंटिफिक नेम है वो है एस्ट्रियास रबिन्स। क्या है? Asterias rubens. Third one is the house crow. House crows का जो साइंटिफिक नेम है that is the Corvus splendens, Corvus splendens. तो होप सो आपको ये टॉपिक क्लियर हो चुका होगा। अगर फिर भी आपको कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट के फॉर्म में पूछ सकते हैं। और याद रखना डियर स्टूडेंट्स, ये आपके जितने भी लेक्चर्स हैं वो क्या हैं, सीक्वेंस वाइज बन रहे हैं और जिनकी प्लेलिस्ट, हर प्लेलिस्ट में आपको हर एक लेक्चर मिल जाएगा। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं, आपको ये लेक्चर समझ में आया है तो आप इस लेक्चर को अपने फेलोज़ के साथ शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी प्रेस कर लें। शुक्रिया एंड अल्लाह हाफिज़।